हाय फ्रेंड्स, इस वीडियो में बात करेंगे मैक्सिकन लीग के मैच के बारे में और ये मैच खेला जाएगा मजाटलन एफसी और क्लब लियोन के बीच में। तो इन दोनों टीम में से आज के मैच में कौन सी टीम एक स्ट्रॉन्ग टीम है और कौन सी टीम एक वीक टीम है, इस टॉपिक पर डिटेल्स में चर्चा करेंगे। और ये टॉपिक भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है कि कौन सी टीम इस मैच को विन करेगी और कितना गोल स्कोर करेगी और किन ग्यारह प्लेयर्स को टीम में लेकर चलना है और किस प्लेयर को कैप्टन और किस प्लेयर को वाइस कैप्टन देना है। ये सारी जानकारी आपको इसी वीडियो में कंप्लीट दी जाएंगी, आप वीडियो को ध्यान से देखना। तो चलिए अब हम इन दोनों टीम की पहले पॉइंट टेबल, उसके बाद दोनों टीम के हेड टू हेड मैचेस, उसके बाद हम दोनों टीम के रीसेंट फॉर्म पर भी नजर डालेंगे। तो पहले पॉइंट टेबल पर तो guys Mazatlan FC Mexican league में फिलहाल पोजीशन पर है। वहीं पर बात करें क्लब लियोन इसी लीग में फिलहाल टाइम पर 16 पोजीशन पर। तो दोनों टीमों की जो पोजीशन है उसमें हल्का सा डिफरेंस देखने को मिलता है। लेकिन अब बात आती है कि दोनों टीम में से हम किस टीम को आज के मैच में एक स्ट्रॉन्ग यानी एक फेवरेट टीम मान चले। तो मैं इस मैच में क्लब लियोन को एक फेवरेट टीम मान चल रहा हूँ। अब आप सोच रहे हैं पोड़ भाई ये तो इस लीग की काफ़ी हल्की टीम है, तो आप मजाटलन एफसी को क्यों फेवरेट नहीं मान रहे? क्योंकि मजाटलन एफसी एक एवरेज टीम है और क्लब लियोन एक बेहतर टीम है मैक्सिकन लीग की, तो इसीलिए मैं क्लब लियोन को एक फेवरेट टीम मान के चल रहा हूँ। लेकिन मजाटलन को आप हल्के में मत लेना क्योंकि ये मैच इस टीम के होम ग्राउंड में और आप जानते हो मैक्सिकन लीग के जो मैचेस होम में होते हैं वो टीम काफ़ी अच्छे से परफॉर्मेंस करती है, अटैक से भी और डिफेंस से भी। लेकिन मैं फिर भी क्लब लियोन को फेवर कर रहा हूँ क्योंकि हेड टू हेड में भी क्लब लियोन ने इस टीम के सामने मैच अधिकतर विन करे हैं। लेकिन हम बात करेंगे जब दोनों टीम आपस में हेड टू हेड मैचेस खेलती है तो दोस्त लास्ट छः हेड टू हेड मैच दोनों टीम के बीच में खेले गए। मजाटलन ने दो विन करे हैं और क्लब लियोन ने चार विन करे हैं। अटैक 1.7 है, डिफेंस टू गोल पर मैच और कंसीड है। तो यहाँ से पता चलता है कि मजाटलन इस टीम के सामने गोल तो कर देती है लेकिन डिफेंस से गोल कंसीड भी कर देती है और तभी मैच को हारती है। अब हम बात करें जो पिछला मैच दोनों टीम के बीच में खेला गया उस मैच को मजाटलन थ्री जीरो से विन कर गई। तो काफ़ी यहाँ पर आपको उलटफेर देखने को मिला क्योंकि लियोन के होम में था वो मैच, लेकिन उससे पिछले दो मैच लियोन ने विन करे इस टीम के सामने। एक मैच थ्री जीरो से किया, एक टू वन से किया और एक मैच फिर मजाटलन इस टीम के सामने फोर थ्री से विन किया और उससे पिछले दो मैच क्लब लियोन ने विन करें। दोनों मैच में लियोन ने इस टीम के सामने गोल स्कोर किया लेकिन डिफेंस से गोल कंसीड किया। तो दोस्त हेड टू हेड में ये देखा गया कि जब भी एक दूसरे के सामने दोनों टीमें खेलती हैं तो काफ़ी हाई स्कोरिंग मैच देखने को मिलता है, मतलब तीन चार गोल तो दोनों तरफ से आराम से हो जाते हैं और डिफेंस से भी कहीं ना कहीं गोल कंसीड एक दूसरी टीम कर देती है। अब हम बात करते हैं दोनों टीम का करंट फॉर्म किस प्रकार का है। तो दोस्त क्लब लियोन मजाटलन एफसी का हम रिसेंट फॉर्म पर नज़र डालेंगे। तो पहले मजाटलन एफसी ने रिसेंटली छः मैच खेले, छः में से एक विन किया है, एक ड्रॉ खेला, चार लॉस किए, अटैक वन थ्री है, डिफेंस टू है। अटैक देखा जाए तो एवरेज है लेकिन डिफेंस देखा जाए तो थोड़ा सा गंदा देखने को मिलता है, मतलब ज़्यादा गोल कंसीड कर देती है। अब हम बात करें जो पिछला मैच नकाक्सा के सामने टीम वन जीरो से हार गई और एक मैच टोलुका के सामने फोर वन से हार गई और एक मैच ये टीम क्रूज एजुल के सामने जरूर विन की थ्री वन से और उससे पिछले मैच मैच इस टीम ने वन टू वन से हारा है, एक मैच अटैकिंग ड्रॉ खेला, उससे पिछले मुकाबले थ्री टू से हारा है। तो आप अंदाज़ा ये लगा सकते हो इस टीम का जो रिसेंट फॉर्म है अटैकिंग तो अच्छा है, मतलब हर मैच में गोल कर देती है, लेकिन डिफेंस इस टीम का डाउन है, हर मैच में ये टीम गोल कंसीड भी कर देती है। अब हम बात करते हैं क्लब लियोन का करंट फॉर्म किस प्रकार है। तो दोस्त क्लब लियोन छः मैच खेल चुके, छः में से पाँच विन किए हैं, एक ड्रॉ खेला, अभी तक कोई मैच लॉस नहीं किया। अटैक वन एट है, डिफेंस जीरो थ्री है। अटैक देखा जाए तो बहुत बेहतर है, मतलब हर मैच में दो या तीन गोल कर देती है। और डिफेंस देखा जाए तो पर तीन मैच में सिर्फ एक गोल इस टीम ने कंसीड किया। आप अंदाजा लगा सकते हो कि इस टीम का डिफेंस और अटैक फिलहाल टाइम पर कितना बेहतर है। अब हम बात करें जो पिछला मैच संटोस लगोना के सामने टीम फोर वन से विन कर गई और एक मैच टू जीरो से विन किया, उससे मुकाबला वन जीरो से विन किया, उससे मुकाबला फिर वन जीरो से विन किया, फिर टू जीरो से विन किया, एक मैच अटैकिंग ड्रॉ खेला। तो पिछले छः मैच में इस टीम ने सिर्फ डिफेंस से दो गोल कंसीड किए हैं और अटैक से हर मैच में दो या एक गोल पर मैच स्कोर कर स्कोर किया। तो अटैक भी काफ़ी मजबूत है और डिफेंस भी काफ़ी शानदार देखने को मिलता है। तो इसीलिए मैं क्लब लियोन के फेवरेट टीम मान के चलता हूँ। तो फाइनल गाइज अब बात आती है कि अब इस मैच का स्कोर लाइन प्रेडिक्शन क्या होनी चाहिए, मतलब इस मैच में कितने गोल होने चाहिए और इस मैच को कौन सी टीम विन करनी चाहिए। तो सबसे पहले हमने दोनों टीम की पॉइंट टेबल पर नज़र डाली, फिर हमने दोनों टीम के हेड टू हेड मैचेस पर नज़र डाली, फिर हमने दोनों टीम के रीसेंट फॉर्म पर भी नज़र डाली। अगर हम इन तीनों फॉर्मेट को एक साथ कंपेयर कर ले कि कौन सी टीम का इन तीनों फॉर्मेट में मजबूत परफॉर्मेंस रहा, तो पॉइंट टेबल के according Mazatlan FC position wise तो थोड़ी सी बेहतर है, लेकिन क्लब लियोन की पोजीशन थोड़ी सी डाउन है। लेकिन फिलहाल के टाइम पर हेड टू हेड में अगर दोनों टीमों का परफॉर्मेंस देखा जाए तो दोनों टीमों में से जब भी दोनों टीमें एक दूसरे के सामने खेलती अधिकतर चांस ये रहते हैं कि काफ़ी हाई स्कोरिंग मैच जाता है और अधिकतर मैचेस मतलब क्लब लियोन विन करती है हेड टू हेड में। लेकिन दो मैच मजाटलन ने भी विन करे हैं। और रिसेंट फॉर्म देखा जाए तो मजाटलन का अटैक भी काफ़ी गंदा है और डिफेंस एवरेज है, और क्लब लियोन का परफॉर्मेंस अटैक से भी काफ़ी शानदार आया है और डिफेंस से भी काफ़ी मजबूत आया है। तो कहीं ना कहीं मुझे एक तीनों फॉर्मेट में क्लब लियोन एक फेवरेट टीम दिख रही है, तो इसीलिए मैं इस टीम के फेवरेट टीम मान के चलता हूँ। तो फाइनल गाइज अब बात आती है कि इस मैच की स्कोर लाइन प्रेडिक्शन क्या होना चाहिए, मतलब इस मैच में कितने गोल हो जाने चाहिए। तो मेरा मानना यह है दोस्त, क्लब लियोन की तरफ से इस मैच में दो गोल आ सकते हैं। क्यों? क्योंकि मैंने मजाटलन का डिफेंस देखा, हर मैच में गोल कंसीड कर देता है, दो तीन गोल तो आराम से। तो इसलिए मैंने क्लब लियोन को दो गोल रखा है और शायद एक गोल मजाटलन का भी आ सकता है, क्योंकि मजाटलन ये अपने होम में खेलेगी मैच, तो कहीं ना कहीं एक गोल कर सकती है। तो इसीलिए मैंने इस मैच के स्कोर लाइन प्रेडिक्शन रखा है वन टू, और वन टू के प्रेडिक्शन के अनुसार क्या रहती है इस मैच की हमारी टीम, उस पर हम नज़र डालते हैं। उससे पहले हम बात करेंगे दोनों टीम के प्लेयर्स के बारे में, क्योंकि अभी तक वीडियो में बात की है कि कौन सी टीम इस मैच को विन करेगी और कितने गोल इस मैच में हो जाएंगे, लेकिन वो कौन कौन से प्लेयर जो आज के मैच में हमारी टीम में रहना चाहिए और किस प्लेयर को कैप्टन और किस प्लेयर को वाइस कैप्टन देना है, ये सारी जानकारी अब आपके लिए कंप्लीट दी जाएंगी। और हाँ फ्रेंड्स, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि वीडियो इन्फॉर्मेशन आपके लिए इस चैनल पर ऐसे ही मिलती रहेंगी। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को ऑन करना। ओके, बात करते हैं सीधे मुद्दे के प्लेयर वाइज की कौन से प्लेयर ने कितने गोल कितने असिस्ट किए। तो हम सबसे पहले नजर डालते हैं मजाटलन के प्लेयर्स पर, फिर हम नजर डालेंगे क्लब लियोन के प्लेयर्स पर कि कौन से प्लेयर ने कितने गोल और कितने असिस्ट किए हैं। तो पहले मजाटलन एफसी की तरफ।
तो गाइस मजाटलन की तरफ से top highest goal taker Nicolas Benedetti इस टीम के लिए सात गोल निकाल चुका है। फिर यहाँ से अलानीस का भी इस टीम के लिए तीन गोल आए हैं। यहाँ पर बेलो का भी आपको तीन गोल देखने को मिलेंगे। रॉबर्टो मिराज है इस टीम के लिए दो गोल कर चुका है। बाकी जितने और भी प्लेयर्स हैं ना उन सभी का एक एक दो दो गोल है। आप इनका सबका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, लेकिन ये इस टीम की तरफ से जो निकोलस है यही एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है। अगर गोल आएगा तो इसका चांसेस ज़्यादा रहेंगे इस मैच में, यानी एटी परसेंट चांस है इसी के गोल आने का। बाकी सभी प्लेयर्स का आपका सामने रिकॉर्ड है। ओके, अब हम बात करते हैं असिस्ट वाले कौन से प्लेयर है, क्योंकि एक असिस्ट का फैंटेसी में बीस पॉइंट मिलते हैं तो वो प्लेयर्स भी इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो चलिए असिस्ट वाले प्लेयर्स को देखते हैं। तो असिस्ट में अगर देखा जाए तो यहाँ से बेन देती इस टीम के लिए गोल में भी असिस्ट में भी कंट्रीब्यूशन रखा है। यहाँ तक कि यहाँ से बारसेना से इस टीम के लिए पाँच असिस्ट निकाल चुका है, लोबा का दो असिस्ट आए हैं, बाकी सभी प्लेयर्स का एक एक असिस्ट आया हुआ है। आप इनका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। यहाँ पर बारसेना इस मैच में खेलने का चांस लेस रखता है, तो इसलिए मैं इसको ज़्यादा सजेस्ट नहीं करूँगा। अगर खेले तब इनकी पोजीशन को देखते हुए ले लेंगे। निकोलस को टीम में लेकर चलेंगे, यहाँ तक कि बेलो को भी हम टीम में रखने की कोशिश करेंगे। ओके, तो अब हम बात करते हैं क्लब लियोन, उसके जो टीम है उसके जो प्लेयर्स उनके बारे में कौन से प्लेयर ने कितना गोल और कितना असिस्ट किए, तो नजर डालते हैं लियोन के प्लेयर्स पर भी। तो गाइस असिस्ट में अगर सॉरी क्लब लियोन की तरफ से अगर देखा जाए top highest goal Lucas D Uria इस टीम की तरफ से ग्यारह गोल कर चुका है। विक्टर डाविला के भी नौ गोल आए हैं, अंजेल मीना के भी तीन गोल आए हैं। अंजेल मीना लेकिन खेलेगा नहीं क्योंकि ये अपने नेशनल टीम के लिए फ़िलहाल के टाइम पर सेलेक्ट हो चुका है और वहाँ पर ये खेल रहा है, तो इसलिए इसमें आपको नहीं देखने मिलेगा। यहाँ पर मोरिनो है तीन गोल कर चुका हूँ। और मैं आपके लिए बता दूँ इंटरनेशनल ब्रेक लगा हुआ है, तो मैक्सिकन लीग में जो अपने अपने टीम के टॉप प्लेयर हैं ना उनको तो भाई अपनी नेशनल टीम के लिए खेलना होगा, तो कुछ चेंजेस हो सकते हैं, क्या पता बड़े बड़े प्लेयर्स इस मैच को ना खेलें, तो आप सरप्राइज या हैरान बिल्कुल मत होना। ओके, फिर यहाँ से एम्ब्रिज के दो असिस्ट दो गोल आए हैं, फिर यहाँ से बैलोन का दो गोल आए, बाकी सभी प्लेयर्स के एक एक दो दो गोल है। आप इनका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। अगर लाइनअप में प्लेयर ये रहें तो आप अपनी टीम में इनको जगह देकर जरूर चलना। ओके, अब हम बात करते हैं असिस्ट वाले कौन से प्लेयर हैं, तो नज़र डालते हैं असिस्ट वाले प्लेयर्स पर भी। तो गाइज असिस्ट में टॉप हाईएस्ट मोरिनो, जिसका चांस काफ़ी कम है इस मैच में खेलने का, क्योंकि नेशनल ड्यूटी पर ही अभी। डाविला इस टीम के लिए चार असिस्ट निकाल चुका, मीना भी नहीं खेले क्योंकि ये भी नेशनल ड्यूटी पर है। फिर यहाँ से कैंपबेल है, शायद ये भी ना खेले। और बाकी यहाँ पर जितने भी प्लेयर्स हैं उन सभी का आपके सामने रिकॉर्ड भी है, आप इनका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। ओके, तो अब हम बात करते हैं इस मैच की स्कोर लाइन प्रेडिक्शन। हमने वन टू रखा है, अब वन टू के प्रेडिक्शन के अनुसार क्या रहती इस मैच में हमारी टीम, तो नज़र डालते हैं इस मैच की टीम पर और इस वीडियो का सेकंड बेस्ट पार्ट पर, जहां पर मैं आपके लिए हर एक प्लेयर्स के बारे में पूरी कंप्लीट जानकारी दूंगा कि कौन कौन से प्लेयर आज को अपनी टीम में लेकर चलना है और किसको कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना है। तो चलिए टप टू टीम। तो हम बात करें सबसे पहले गोल कीपिंग सेक्शन से, तो मैं अपनी टीम में जो गोल कीपर सजेस्ट करूँगा आज, देखो रियान कोटा भी एक बेहतर ऑप्शन है, आप चाहे तो यहाँ से विकोनिस को रख सकते हो, लेकिन लॉजिकली अगर देखा जाए तो मजाटलन के अटैक परफॉर्मेंस सही है, लेकिन डिफेंस देखा जाए थोड़ा सा गंदा है। और हमने क्लब लियोन का अटैक देखा, वो काफ़ी शानदार और डिफेंस मजबूत है। तो मुझे लग रहा है कि कहीं ना कहीं मजाटलन के गोलकीपर इस मैच में टेस्ट हो सकता है, या गोतिरेज खेले या यहाँ से विकोनिस खेले, इन दो में से जो भी खेलेगा हम उनको अपनी टीम में जगह लेकर चलेंगे, सिर्फ एक को। मैं अभी के लिए मान चलता हूँ विकोनिस खेलेगा, तो इसलिए मैं इनको लेकर चला हूँ। अगर आपको सेफ जाना तो रियान कोटो को ले सकते हो। ओके, फिर हम बात करें डिफेंडिंग सेक्शन में, तो अपनी टीम में हमने देखा कि डिफेंस लियोन का मजबूत है, तो लियोन की तरफ से हम डिफेंस वाइज देखे जाएं तो इन प्लेयर्स को लेंगे, क्योंकि हमने देखा इनका परफॉर्मेंस आया हुआ, यहाँ तक कि मोरिनो का असिस्ट पोटेंशियल हाई, तो कैप्टन वाइस कैप्टन एक लो स्कोरिंग में बना सकते हो। और आप अपनी टीम में फेरिस रखो या अलमादा रखो या निकोलस विदरियो रखो, जिसको मैं अभी के लिए अपनी टीम में लेकर चला हूँ। फिर यहाँ पर कोई खास प्लेयर है नहीं है, विलियम टाशिलो है, आप इन्हें रख सकते हो, लियोन की तरफ से अच्छा कर सकता है, लेकिन मुझे लग रहा है कि नेशनल ड्यूटी पर है तो इसलिए मैं इनको पिक नहीं कर रहा हूँ, लेकिन लाइनअप में कुछ चेंजेस होगा तो उसके हिसाब से लेंगे। अभी के लिए तीन चार है डिफेंडर। बात करें यहाँ पर एंजल मीना खेलेगा नहीं, सिलेक्शन वेरी हाई, लेकिन हम टीम में नहीं पिक करेंगे। मोरिनो खेलेगा तो हम मोरिनो को हम टीम में जगह देते हैं। यहाँ पर जेफरसन इंट्रियागो ये भी इस मैच को खेलेगा तो इसको भी लेकर चलते हैं। फिर यहाँ से एम्ब्रिज है क्लब लियोन की तरफ से, ये अच्छा कर सकता है। रॉबर्ट मिराज के तीन गोल आए हैं तो इसलिए इनको लेकर चलेंगे। बाकी यहाँ पर ऑप्शन तो बहुत ज़्यादा हैं, कैंपबेल है, लेकिन एक मुझे चांसेस के कम लग रहे हैं क्योंकि नेशनल ड्यूटी पर, लेकिन प्लेयर बहुत अच्छा है। इससे पिछले सीजन में इसका परफॉर्मेंस काफ़ी शानदार आया था। बाकी किसी प्लेयर को हम टीम में जगह नहीं देख चला हूँ। अब हम बात करें फॉरवर्ड सेक्शन में, तो यहाँ पर हमारी टीम में विक्टर डाविला, निकोलस बेंदेती और यहाँ से next player Lucas D Urea, ये तीनों प्लेयर्स इस टीम के लिए टॉप परफॉर्मेंस कर चुके हैं। तो अभी के लिए लुकास को पिक कर चलेंगे और यहाँ से हम अपनी टीम में बेंदेती को पिक कर चलेंगे। दोनों अपनी अपनी टीम की तरफ से टॉप परफॉर्मेंस कर चुके हैं तो इनको लेकर चलेंगे। और विक्टर डाविला का चांसेस थोड़ा सा कम है क्योंकि ये भी नेशनल ड्यूटी पर है, तो शायद ना भी खेले, अगर खेलेगा तो हम टीम में लाइनअप आने के बाद जगह देंगे। बाकी यहाँ पर कोई खास है नहीं तो इसलिए इनको ज़्यादा सजेस्ट नहीं करेंगे, तो टीम का प्रीव्यू ये दिखेगा। लेकिन याद रहे ये एक डेमो टीम है, फाइनल टीम नहीं, क्योंकि फाइनल टीम लाइनअप आने के बाद प्लेयर की पोजीशन को देखते हुए आपको टेलीग्राम चैनल पर अपडेट देने की कोशिश की जाएगी। क्योंकि मैंने आपके लिए वीडियो में प्रेडिक्शन बहुत अच्छी की है, तो आप फाइनल टीम तक इंतजार भी नहीं करो, क्योंकि सब कुछ तो आपको क्लियर बताया। कैप्टनसी की बात की जाए ना तो मैं अपनी टीम में कैप्टनसी लुकास डी यूरो को देख चला हूँ, और वाइस कैप्टनसी अगर बात की जाए तो ऊपर डिफेंडिंग सेक्शन में मोरिनो है, आप इन्हें दे सकते हो, लेकिन मैं टीम में बैन देती हूँ, टीम में एज ए वाइस कैप्टन देख चला हूँ। तो ये मेरी टीम का प्रीव्यू है, लेकिन जैसे ही कुछ चेंजेस हो तो आप लाइनअप के हिसाब से खुद से भी चेंज कर सकते हो, और मैं अगर जगह तो मैं आपको लाइनअप के हिसाब से फाइनल टीम टेलीग्राम चैनल पर अपडेट कर दूंगा। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रखें, क्योंकि आज बहुत सारे मैचेस हैं फुटबॉल, उन सब की वीडियो आपके लिए यहीं पर मिलेगी, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टेक केयर, बाय।